हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान तरीके से झटपट तैयार होने वाली आलू की सब्ज़ी। तो आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएँ। तो आइए शुरू करते हैं आलू की झटपट बनने वाली सब्ज़ी। तीन मैंने आलू उबाल लिए हैं, चार टमाटर, सात आठ प्याज, पाँच छः हरी मिर्च ले ली है। इन सबको मोटा मोटा काट कर मैं मिक्सी के जार में दरदरा पीस लूँगी। साथ में ही लहसुन भी पीस लेंगे। इन सारों को पीस के एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। कढ़ाई में मैंने तेल गरम किया है, जिसमें जीरा, राई, एक तेज पत्ता, दो काली मिर्च और एक छोटा सा लौंग डाल दूँगी और इन सबको अच्छे से भूनना है। जब ये भुन जाएँगे, अच्छे से तड़क जाएँगे तो इसमें जो हमने पेस्ट तैयार किया है वो पेस्ट डाल देंगे और अब इस पेस्ट को हम अच्छे से मिलाकर तेल में भून लेंगे। ये देखिए, जब तक ये भुनता है तब तक हम इसके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक कटोरी दही लिया है। इस कटोरी दही में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी, तीन चम्मच धनिया पाउडर और चार चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। आप अपने जिस हिसाब से खाते हो उस हिसाब से मिर्च मसाले ले सकते हो। हम थोड़ा सा तीखा खाते हैं और वैसे भी आलू फीके होते हैं, इसलिए मैंने मिर्च यहाँ पर ज़्यादा डाली है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। दही से आलू की सब्ज़ी का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर दही कम लगे तो और ले लेना, लेकिन इस सारे मसाले में दही ही का ही यूज़ करेंगे, पानी नहीं। अब इसको अच्छे से मिलाने के बाद इधर देखते हैं, अपने जो मसाले हैं, प्याज, टमाटर, ये भी पक चुके हैं अच्छे से। तेल छोड़ दिया है, आप देख सकते हो ये कितने अच्छे भुन चुके हैं। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे जो दही में पेस्ट तैयार किया है मसालों का, वो पेस्ट। सारे मसाले यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं। थोड़ा सा कटोरी में पानी मिलाकर इसमें डाल दिया और अब इनको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर लगातार कलछी को चलाते हुए भूनना है, छोड़ना नहीं है वरना दही फट जाएगी। और जब मसाला तैयार हो जाए तो दो गिलास मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी है इसलिए दो गिलास पानी डाला है। फिर भी देखो अच्छी ग्रेवी दिख रही है। और अब इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे और हल्का सा उबाल आते ही इसमें हम डाल देंगे जो उबाल कर रखे हुए आलू हैं वो। आलू डाल दिए हैं मैंने, इनको अच्छे से हम ग्रेवी में मिला लेंगे और बाद में ऊपर से हम डाल देते हैं इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डालना है। क्रश करने से कसूरी मेथी का स्वाद अच्छा आता है, ये अच्छे से मिल जाती है और इसके कुछ बारीक बारीक तिनके से होते हैं वो हाथ में रह जाते हैं। ऊपर से मैं डाल रही हूँ गरम मसाला और थोड़ा सा किचन किंग मसाला, जिससे सब्ज़ी का स्वाद और भी अच्छा आएगा और हमारी सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। मेरी रेसिपी कैसी लगी बनाकर ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करके बताएं, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.